केंद्रीय मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर चर्चाएँ तेज हैं। जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष RCP सिंह ने भी कहा था कि उनकी पार्टी केंद्र में हिस्सेदारी चाहती है। हालाँकि अब तक ये साफ नहीं हो पाया है कि जनता दल यूनाइटेड से किन चेहरों को केंद्र में शामिल किया जाएगा, लेकिन जो चर्चाएँ हैं वो हम आपको बता रहे हैं। जनता दल यूनाइटेड से कुल तीन नामों की चर्चा है जिन्हें केंद्र में शामिल किया जा सकता है। इधर भारतीय जनता पार्टी से दो चेहरों पे कयास लगाए जा रहे हैं कि इन दो चेहरों को केंद्रीय मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर के जो बातें हुई है उसमें शामिल किया जा सकता है। इधर एनडीए की बात करें तो एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, क्योंकि एनडीए में चार पार्टियाँ शामिल हैं: विकासशील इंसान पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, जनता दल यूनाइटेड और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा, जिसके सुप्रीमो जीतन राम मांझी हैं। इन दो पार्टियों की बात करें अगर, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा और विकासशील इंसान पार्टी, तो इनकी जो मन है वो डोल रहे हैं, क्योंकि जीतन राम मांझी लगातार बीजेपी के नेताओं पे हमलावर हैं। उन्होंने कई तरह के बयान दिया था, जिस तरह से संजय जायसवाल के बयान को याद कीजिए, उन्होंने कहा था कि एनडीए के सरकार में दलित उत्पीड़न बढ़ा है। फिर बीजेपी के एक नेता का बयान आया जो विधायक है हरिभूषण ठाकुर, उन्होंने यही कहा था कि Bihar के तमाम मस्जिद और मदरसों को बंद कर देना चाहिए, जिसके बाद एनडीए की सहयोगी पार्टी, जो तमाम पार्टियाँ, चार पार्टियाँ हैं, उनके अलग-अलग नेताओं का पलटवार भी सामने आया। जनता दल यूनाइटेड के नेता गुलाम रसूल बलियावी ने कहा कि ऐसे नेताओं की मानसिकता दर्शाता है कि ऐसे नेताओं को कांके भेजना चाहिए, जिसके बाद तमाम सवाल उठने लगे कि क्या एनडीए के अंदर सब ठीक-ठाक है, क्योंकि जिस दिन लालू प्रसाद यादव का चौहत्तरवां जन्मदिन था, उस दिन तेज प्रताप यादव से जब मीडिया ने सवाल किया कि जीतन राम मांझी का मन डोल रहा है, उन्होंने कहा कि जीतन राम मांझी का मन अगर डोल रहा है तो महागठबंधन का दरवाजा खुला है, वो आ सकते हैं। उसके कुछ ही देर बाद तेज प्रताप यादव ने जीतन राम मांझी के आवास पर उनसे मुलाकात कर ली जाकर, जिसके बाद कयासों के बाजार और गर्म हो गए। और ये तमाम सवाल इसलिए उठने लाजमी हैं क्योंकि एनडीए के अंदर जो तमाम पार्टियाँ हैं, चार पार्टियों की हम बात कर रहे हैं, उसमें से दो पार्टियाँ जो हैं वो डोल रही हैं। और इसलिए जब केंद्रीय मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर के चर्चाएँ तेज हैं तो जनता दल यूनाइटेड से तीन चेहरों के नामों की जाने की जो चर्चा है वो हो रही है और भारतीय जनता पार्टी के दो चेहरे। केंद्रीय कैबिनेट के फेरबदल और विस्तार की संभावनाओं के बीच Bihar से नए दावेदारों के नामों पर चर्चा तेज हो गई है। Modi Cabinet में किसे जगह मिलेगी और कौन चूक जाएगा, इसे लेकर अटकलों का बाजार गर्म है। सियासी गलियारे में चर्चा है कि जनता दल यूनाइटेड के तीन चेहरों को केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिल सकती है। JDU अध्यक्ष RCP सिंह ने शनिवार को यह स्पष्ट कर दिया था कि उनकी पार्टी Modi Cabinet में हिस्सेदारी चाहती है।
शुक्रवार तक यह उम्मीद जताई जा रही थी कि JDU से दो चेहरे कैबिनेट में शामिल किए जा सकते हैं, लेकिन अब चर्चा तीन नामों की है। सियासी गलियारे में चल रही चर्चा के मुताबिक JDU से तीन चेहरों को केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिल सकती है। उनमें सबसे प्रबल दावेदार ललन सिंह के साथ-साथ खुद JDU के अध्यक्ष RCP सिंह का नाम है। इसके अलावे नया नाम संतोष कुशवाहा का है। माना जा रहा है कि जनता दल यूनाइटेड इन तीन नामों के जरिए सामाजिक समीकरण को साधने की कोशिश करेगा। लवकुश के जरिए Nitish केंद्रीय कैबिनेट में JDU की भागीदारी को मजबूत बनाएंगे, तो वहीं भूमिहार वोटों को साधने के लिए ललन सिंह को जगह दी जाएगी। चर्चा यह भी है कि बीजेपी से किसी एक नए चेहरे को कैबिनेट में जगह मिल सकती है। फिलहाल Bihar बीजेपी से दो नामों की चर्चा है। Bihar के डिप्टी सीएम रह चुके सुशील कुमार मोदी इसके सबसे बड़े दावेदार माने जा रहे हैं, तो वहीं प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल के नाम की भी चर्चा तेज है। हालांकि सुशील मोदी को लेकर बीते विधानसभा चुनाव के बाद से यह चर्चा होती रही है कि केंद्रीय नेतृत्व उन्हें दिल्ली बुला सकता है तो कोई बड़ी जिम्मेदारी भी दे सकता है। राज्यसभा जाने के बाद सुशील मोदी अब तक केंद्रीय नेतृत्व के फैसले का इंतजार कर रहे हैं। Bihar में डेढ़ दशक तक उनके काम का फायदा पार्टी ने उठाया है और अब इस बात की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता कि राष्ट्रीय स्तर पर पार्टी उन्हें बड़ी भूमिका दे सकती है। हालांकि संजय जायसवाल के नेतृत्व में पार्टी ने बीते विधानसभा चुनाव में Bihar में अच्छा प्रदर्शन किया है, लिहाजा चर्चा ये भी है कि जायसवाल को इसका इनाम मिल सकता है। अगर ऐसा हुआ तो प्रदेश नेतृत्व में बदलाव आएगा और इसको लेकर के केंद्रीय कैबिनेट के विस्तार को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं। और कल शनिवार को JDU के अध्यक्ष RCP सिंह ने यह बयान जारी किया था। उन्होंने कहा था कि जनता दल यूनाइटेड केंद्र में हिस्सेदारी चाहती है और इसलिए जो चर्चा है कि जनता दल यूनाइटेड से तीन और बीजेपी से दो चेहरों को शामिल किया जा सकता है। अब आने वाले समय में यह देखना होगा कि किन चेहरों पर मुहर लगती है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहें First Bihar Jharkhand के साथ। धन्यवाद।